नमस्कार दोस्तों आज मैं बात करूंगा एक ओनलाइन वाल लेंप के बारे में उख्स लेंप का नाम है स्वामी लेंप ग्लास डेकोरेटिव वाल लेंप विट फिटिंग एंद तिक्सर वाइट कलर का है ठीक है तो चलिए इसको उपेन करते हैं तो चलिए इसको उपेन घरते हैं इसमें बोले उग्लास बला है इसलिए कागा जुबज गोज सरा दिया हुआ है यह उग्लास बला होगा एक तो इसको पहले काट लेता हूं दोपी सोडर किया हूं तो 470 रुपया इसा कुछ एमांध है तो उतका टोटेल हो जा रहा है 940 रुपया वाइट कलर का है इसको पुरा खोल लेता हूं दोपी से निकाल गया है और फिर एक पेपर दिया गया इसका डिटेल से और बाकी सब यह है यह एक का है और दुपरा यह है तो चले इसको फिटिंग करके बाकी और कुछ ने थर्मकल भुरा हुआ है और कुछ नहीं है आप इसको फिटिंग करके चेक करता है जैसे इसमें डिटेल दिया हुआ है तरह शारा चीज जैसे स्वमिल ग्लस ट्रेकारिटिफ स्वाल जैंप ठीक है नो सो चालेश रुपिया स्वाड़े इसको Safetyius करके चेक करता है जैसे ये कभार है इसका ठीक है और इसको वाल में हेंगिंग करने के लिए और इसमें होल्डर दिया हुआ है ठीक है ये इसमें फिक्स किया गया है इसको किस तरह से फिक्स करना बस इसमें कुछ नहीं केबूल इसमें दिया गया है टू कोर का ठीक है इसमें क्या कुछ नहीं क करना है नॉर्मली जो हमलों का बाल्व होता है उना यह रख जाता त्रेड भाला नहींidar इस तरह से इसको कर इसको थिक्ष कर दीजिए बस उसके बाद आपको इस तरह से लाई के लगाना अक्रद lados अगर नीचे करके लगा उना तो नीचे भी करके जैसे यहां पर लगा दिया हूं ठीक है और इसको बेक शायट से इसको طel कर देना य्यां तो नीचे इस्टॉल करना तो इस्तिर रखना तो समय पर यहां आपका दिक रहा है इसमें उद्सäre पर आपका सार्कुलर भी छोटा वाला बॉक्स हो है उसमें एक स्कूरू मार देना है या नाट वोट लगा कर देना है फिर उसमें हेंगिंग कर देजे ठीक है और केबल को इसमें जोड़ देना है जैसे आपको मैं इसमें बाल्ब लगा का भी चेक करके देखा देता हूँ तो यह जैसे बाल्ब है ठीक है तो बाल्ब को इसमें फिक्स कर देता हूँ ठीक है यह बाजाल्ब का बाल्ब है नाइन वाट का असपास में है नाइन वाट का है ठीक है इसको फिक्स कर देता हूँ इसमें जैसे लगा दिया हूँ आप इसको चालू करता हूँ इसमें पौर लगार्विन इसको बाइक हो लगाती हैं आप में इसको पॉर देता हुआ हो के इसमें रोस्नी दे रहा है मेरा इधर अगल बऒद में लाइड जारा है करन प्रसुना का पता नेन चलबारों ठीक है आधी नीश में इसमें क्या है थोड़ा सा ये काप रहा है किमरा का ये हो ये दिक्कत होता ठीक है रोस्नी यहां से ज्यादा आपको इसमें दिख रहा है क्योंकि जो बाल्प यहां से आधा जो है रोस्नी नहीं देता है फिर भी ये आपका किमरा में सो रहा है कि लाइड दे रहा है पूरा में लेकि निहा से इसका नीचे में ज्यादा रोस्णी है जो CFL बल्प आपका दिखता है उसी सबसे तो इसमें क्या है यह लगाने से आपको जो आख में LED या अगर बल्प है जो अगर आप नजर उसमें डालते है तो ज्यादा आपको थोड़ा धुन्दुला कर देता तुरा तो इसमे जो रोस्णी है उक कम कर देता ठीक है इसको लागाने से यह इसका फायदा है और इसका 470 रुप्या दाम है यह दूपी सोडर किया गया है एक किसी का रूम पे इंस्टॉल करना है ठीक है और इसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दिंगा अगर पुछ भी जानकारी च प्राजा करते रहेंगे जूरे रहें धन्यवाद